फिल्म की शुरुआत एक बंजर ज़मीन को दिखाते हुए होती है, जहां एक जवान लड़का जेरोम होल्म नज़र आता है। जेरोम बताता है कि जब ये ज़मीन हरी भरी थी तब उसने इसे कभी नहीं देखा था, लेकिन उसके पिता अर्नेस्ट बताते हैं कि कई सालों पहले ये ज़मीन कई किसानों का घर था जो इस पर गेहूं और अनाज उगाते थे, लेकिन एक बड़े सूखे के बाद ये ज़मीन पूरी तरह से बेकार हो गई थी। किसानों ने इस ज़मीन को छोड़ दिया था और अब सिर्फ खुशखबरी की उम्मीद थी कि ये फिर से हरी हो सकती है। अर्नेस्ट को लगता है कि इस ज़मीन को बस थोड़े पानी की ज़रूरत है, पर इस दुनिया में पानी के लिए लोग एक दूसरे की जान लेने से भी नहीं कतराते। पहले सीन में हम दो डाकुओं को देखते हैं जो एक छोटे से घर में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। अर्नेस्ट जो उस वक्त वहाँ था उन्हें पकड़ लेता है और एक डाकू को मार देता है और दूसरे डाकू को भी मार देता है। जेरोम यहाँ कह रहा था कि अगर उन्होंने मदद की होती तो शायद ये घर बच सकता था। डाकुओं ने जो घर तोड़ा उसमें एक पुराने पानी का पंप था जो तब बंद हो जाता है जब अर्नेस्ट इसे चलाने की कोशिश करता है। पानी न मिलने की वजह से अर्नेस्ट और जेरोम खच्चर पर सवार होते हैं और पानी भरने वाले लोगों के पास जाते हैं। दरअसल ये गवर्नमेंट के लिए काम करते हैं जो गहरे कुओं से पानी निकालता है। अर्नेस्ट उनसे पानी की सप्लाई लेने की मांग करता है ताकि वो अपनी ज़मीन पर खेती कर सके, लेकिन वो लोग साफ मना कर देते हैं क्योंकि इतना सारा पानी देने के लिए अर्नेस्ट को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी और अर्नेस्ट को बहुत सारे पैसे देने होंगे जो अर्नेस्ट अफोर्ड नहीं कर सकता। वापस आते वक्त उनका खच्चर गिर जाता है और अर्नेस्ट को मजबूरन जानवर को गोली मारनी पड़ती है। जेरोम और अर्नेस्ट घर वापस आते हैं जहां पानी की कमी के कारण मैरी मिट्टी से बर्तन साफ कर रही होती है और उन्हें एक बैग में से खाना देती है। अगले दिन जेरोम और अर्नेस्ट नया खच्चर लेने सैम रिवर के ऑक्शन हाउस जाते हैं। वहाँ एक रोबोटिक एनिमल की बोली लग रही थी। वहाँ सब लोग बोली लगा रहे थे। अर्नेस्ट भी इस रोबोट पर बोली लगाता है। यहाँ फ्लैम नाम का एक आदमी होता है, वो भी इस एनिमल पर बोली लगाता है, लेकिन अर्नेस्ट ऑक्शन जीत जाता है। और जब उसके पास एक रोबोटिक एनिमल था तो फ्लेम को ये देखकर अच्छा नहीं लगता कि अर्नेस्ट ने इस रोबोट को जीत लिया, क्योंकि उसे ये रोबोट एनिमल चाहिए था। फिर सीन चेंज होता है और अर्नेस्ट और जेरोम एक हॉस्पिटल जाते हैं। वहाँ वो एक औरत से मिलते हैं। ये जेरोम की माँ होती है, इसका नाम कैथरीन होता है, जो बीमार होने के कारण हॉस्पिटल में रहती है। कैथरीन एक महंगे फ्रेम यूज़ करती है जिससे वो चल सकती है, लेकिन वे उसे घर नहीं ले जा सकते क्योंकि फ्रेम बहुत ही कॉस्टली है। वापस आते वक्त अर्नेस्ट एक petrol पंप से petrol लेता है।
वहाँ उनका सामना एक कपल से होता है जिनका बच्चा बहुत प्यासा होता है। उस कपल में से रोबी नाम का लड़का उनसे अपने बच्चे को बचाने को कहता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उनका बच्चा मर जाए, लेकिन अर्नेस्ट मना कर देता है, पर उनके विनती करने पर वो उन्हें पानी पीने के लिए दे देता है। जब अर्नेस्ट वहाँ से जा रहा होता है तब रोबी उससे फ्लेम और मैरी के अफेयर के बारे में भी बता देता है। अर्नेस्ट और जेरोम घर वापस आते हैं। अर्नेस्ट अपनी बेटी से कहता है कि तुमने मुझे क्यों नहीं बताया कि तुम्हारा अफेयर चल रहा है, और गुस्से में उसको घर में लॉक कर देता है। एक दिन अर्नेस्ट का रोबोट चुरा लिया जाता है। अर्नेस्ट को लगता है कि फ्लेम ने इसे चुरा लिया है। फिर water सप्लाई वाले लोग अर्नेस्ट को पकड़ लेते हैं और उसको बेहोशी का इंजेक्शन लगाया जाता है। जब वो होश में आता है तो water सप्लाई वाले लोग उस पर पानी चुराने का इल्ज़ाम लगाते हैं और कहते हैं, हमने तुम्हें रोबोट के साथ पानी चुराते हुए देखा है, और वो लोग उससे मारने लगते हैं, लेकिन वो वहाँ से बच के निकल जाता है और फ्लेम को ढूँढने लगता है। फ्लेम उसको एक जगह मिलता है। अर्नेस्ट के पूछने पर फ्लेम बताता है कि मैंने water सप्लाई के वहाँ से पानी इसलिए चुराया है क्योंकि मैं इस पानी को बेचकर बहुत सारा पैसा कमा सकता हूँ। फिर अर्नेस्ट उसे गन पॉइंट पर रखकर कहता है कि तुम्हें water सप्लाई वालों के पास जाकर सब कुछ बताना होगा कि मैंने ही चोरी की है। फिर अर्नेस्ट फ्लेम को water सप्लाई वालों के पास ले जाने लगता है। कुछ टाइम बाद पानी की कमी के कारण अर्नेस्ट के शरीर में अब और ज़्यादा चलने की जान नहीं बची थी, तो फ्लेम उससे कहता है तुम्हें थोड़ा पानी पी लेना चाहिए। तो अर्नेस्ट भी उसकी बात मान जाता है और पानी पीने लगता है। फ्लेम इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर उस पर पत्थर मारता है और उसकी जान ले लेता है। फ्लेम ने अर्नेस्ट की मौत को कुछ इस तरह प्लान किया था कि सबको लगे कि अर्नेस्ट को उसके रोबोटिक एनिमल ने मारा है। फ्लेम अपनी ज़िंदगी के नई शुरुआत करने की कोशिश करता है। अब वो अर्नेस्ट के परिवार के पास रहने लगता है और उसके परिवार को दिखाता है कि उसको बहुत दुख है अर्नेस्ट की मौत का। फिर वो एक दिन water सप्लाई वाले लोगों के साथ समझौता करता है और अर्नेस्ट की बंजर ज़मीन पर पानी का छिड़काव करना शुरू कर देता है। कुछ महीनों बाद ज़मीन पर गेहूं उगने लगते हैं। कुछ महीनों बाद वो अर्नेस्ट की बेटी मैरी से शादी कर लेता है। एक दिन बैंक से कुछ लोग फ्लेम से मिलने आते हैं और उससे कहते हैं कि जिस ज़मीन पर तुम पानी का छिड़काव कर रहे हो, इस ज़मीन का कर्ज अर्नेस्ट ने नहीं चुकाया था, इसलिए अब उसका कर्ज तुम चुकाओगे, और ज़मीन लेने की धमकी देकर वहां से चले जाते हैं। फ्लेम नहीं चाहता था कि उससे उसकी ज़मीन छीन ली जाए, तो वो रात को उसी कपल के पास जाता है जो अपने बच्चे को बचाना चाहते थे। तो रोबी अपने बच्चे को बचाने के लिए एक सीक्रेट डील कर रहा था, लेकिन फ्लेम और रोबी के बीच किसी कारण झगड़ा हो जाता है और रोबी गोली लगने के कारण मर जाता है। उसी जगह अर्नेस्ट का रोबोट भी होता है जिसे गोली लग जाती है, इसलिए वो खुद ही ठीक होने के लिए चला जाता है।
जहाँ रोबोट ठीक होते हैं। वहाँ से जेरोम को मैसेज मिलता है कि जिसका भी ये रोबोट है वो इसे ले जाओ। फिर जेरोम इसे लेने जाता है। वहाँ उसे पता चलता है कि उसके पिता अर्नेस्ट को रोबोट ने नहीं बल्कि फ्लेम ने मारा था। रात के वक्त फ्लेम को एक लेटर मिलता है जो जेरोम ने रूबी के नाम से लिखा था। फ्लेम लेटर में लिखी जगह पर जाता है। वहाँ उसके दोनों पैर में चोट लग जाती है जिससे वो चल नहीं पाता। फिर उस जगह जेरोम को दिखाया जाता है जो उसे अपने पिता को मारने का बदला लेना चाहता था और वो उसे वहीं गोली से शूट कर देता है। जेरोम फिर अपने घर आता है। उसकी बहन मैरी को अपने पति के बारे में चिंता हो रही थी कि अब तक फ्लेम आया क्यों नहीं, लेकिन जेरोम उसे थोड़ा इंतज़ार करने के लिए कहता है। फिल्म के एंड में जेरोम और मैरी अपनी लाइफ को नए तरीके से जीने की कोशिश करते हैं और इन्हीं नए सपनों के साथ ज़िंदगी की शुरुआत करते हैं। इसी के साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। तो गाइस, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना और जाते जाते वीडियो को लाइक करते जाना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।